नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, केबीसी के बारे में हम आपको लगातार अपडेट करते रहे हैं। आज भी हम आपके लिए केबीसी के नए एपिसोड के बारे में जानकारी लेकर आए हैं। केबीसी में फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी से रॉकेट गर्ल स्नेहा नायर पहुंची हैं। हम इस एपिसोड के बारे में आपको बताएंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हाँ दोस्तों, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि ताज़ा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। उम्मीद है दोस्तों आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया होगा। दोस्तों, केबीसी के शो में हर रोज़ कुछ न कुछ नया देखने को मिलता रहता है, नई नई बात सीखने को मिलती है। केबीसी में अभी नवरात्रि स्पेशल शो चल रहा है। इस बार केबीसी में जो कंटेस्टेंट आई हैं उनका नाम स्नेहा नायर है। स्नेहा नायर स्पेस रिसर्च में काम करती हैं। उन्होंने बताया कि वह देश के लिए ऐसे महान वैज्ञानिकों के साथ काम करती हैं जो कि स्पेस रिसर्च के लिए, स्पेस मिशन के लिए काम करते हैं। स्नेहा नायर ने amitabh bachchan को यह भी बताया कि भारत दुनिया का पहला ऐसा देश है जिसने 104 सैटेलाइट्स को एक बार में लॉन्च किया था। इसके बाद amitabh bachchan अपनी कुर्सी से उठकर खुद स्नेहा नायर तक पहुंचते हैं और उन्हें बधाई देते हैं, उन पर गर्व जताते हैं। दोस्तों, केबीसी के इस एपिसोड में जब स्नेहा नायर पहुंची हैं तो अब देखना यह है कि स्नेहा नायर केबीसी के मंच से कितना जीत कर जाती हैं। हाँ दोस्तों, इस बारे में जो भी जानकारी आएगी केबीसी के बारे में वह हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।